हेलो नमस्कार, मैं सचिन गणितज्ञ lets crack में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम पुनः कुछ और सवाल करेंगे साधारण ब्याज से संबंधित। जैसे कि सवाल दिया गया है कि 988 की राशि पर 18% वार्षिक दर से 5% के अंत में कितना ब्याज होगा। तो सिंपल सा अपन साधारण ब्याज का सूत्र लगाएंगे। साधारण ब्याज का सूत्र क्या होता है? साधारण ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन गुणित दर गुणित समय बटा सौ। बस मान रख देंगे। मूलधन नौ सौ अठासी गुणित अठारह प्रतिशत दर गुणित पाँच बटे सौ। सिंपल सा काटेंगे अपन, पाँच से काटेंगे, पाँच बीसम सौ। अब दो से काटेंगे, दो एकम दो, दस बार दो नाम अठारह। अब फिर दो से काटेंगे, नहीं काटते गुणा कर देते हैं और दशमलव रख देंगे। नौ आठ बहत्तर, नौ आठ बहत्तर, बहत्तर और सात उन्यासी, नौ नाम इक्यासी और सात अठासी। तो कितना आ जाएगा? आठ सौ नवासी दशमलव दो। इसका आंसर बी। अगला सवाल देखते हैं। जैसे कि लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति ने 8500 साधारण ब्याज पर 9% वार्षिक दर से उधार लिया, दो सही एक बटे दो मतलब ढाई वर्ष अंत के अंत में उसे कितना ब्याज, कितना धन वापस करना पड़ेगा। मतलब अपन को मिश्र धन बताना है कि टोटल मिश्र धन क्या होगा। ठीक है, चलो इसको हल करते हैं। तो मूलधन कितना है यहाँ पे, तो मूलधन है यहाँ पे, डायरेक्ट हल कर देते हैं या सूत्र लिख देते हैं। ब्याज बराबर होगा मूलधन गुणित दर गुणित समय बटा सौ। ठीक है, मूलधन कितना है? आठ हजार पाँच सौ गुणित दर नौ गुणित दो सही दो बटे पाँच मतलब दो दूनी चार और एक पाँच, मतलब पाँच बटे दो, वो बटे में सौ होता ही होता है। चलो अब इसको ये दो जीरो से ये दो जीरो चले जाएंगे, बिल्कुल। अब दो से कट रहा है क्या? नहीं कट रहा है, तो अपन पूरे का गुणा कर देंगे। पचासी गुणित पैंतालीस, पचासी गुणित पैंतालीस, पाँच का गुणा करेंगे पचम पच्चीस, दो और पचट्ठे चालीस और दो बयालीस। ठीक है, आगे देखेंगे गुणित चार पंचे बीस, चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस और दो चौंतीस, तो ये पाँच दो आठ तीन बटे दो, दो से काटेंगे, दो दो एकम दो, दो नाम अठारह, दो एकम दो, दो दूनी चार और दो पंचे दस, उन्नीस तो एक हज़ार नौ सौ बारह दशमलव पाँच क्या आ गया इसका? यह आ गया इसका ब्याज। अब हम उनको क्या बताना है? मिश्रधन। तो मूलधन कितना था? मूलधन था पचासी सौ, पचासी सौ धन उन्नीस सौ बारह दशमलव पाँच काउंट कर देंगे तो दो एक नौ चौदह आठ और एक नौ और एक दस दशमलव पाँच, मतलब एक दस हजार चार सौ बारह दशमलव पाँच, दस हजार चार सौ बारह दशमलव पाँच, मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, जैसे कि सवाल दिया है तीन हजार छह सौ की राशि को दो भागों में इस प्रकार विभक्त करना है कि पहले भाग में पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर छह सही एक बटे चार वार्षिक दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज बराबर हैं। तो ये राशियां कितनी होंगी अपन को ये बताना है। ठीक है, चलो इसको हल करते हैं। इसमें छत्तीस सौ क्या है? टोटल मूलधन। अपन को दो भागों में विभाजित करना है, तो पहला अपन ने माना पहला भाग कितना है एक्स, और दूसरा क्या भाग हो जाएगा? तो दूसरा भाग हो जाएगा, दूसरा भाग हो जाएगा छत्तीस सौ माइनस एक्स। ठीक है, पहला एक्स, दूसरा छत्तीस सौ माइनस एक्स। अब इसको और हल करेंगे तो पहले वाले पाँच प्रतिशत तीन वर्ष के लिए, तो एक्स गुणित मूलधन गुणित दर गुणित समय बटा सौ, ये पहले वाले भाग के लिए हो गया। अब क्या बताता है, इस साधारण ब्याज दोनों के बराबर हैं, इसलिए अपन ने बराबर का निशान लगाया और लिख दिया छत्तीस सौ माइनस एक्स गुणित दर कितनी थी, छः चार छः चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस बटे चार गुणित समय चार वर्ष बटे सौ। ठीक है, अब जो कट रहा है काट देते हैं उसको, ये चार से ये कट गया और पच्चीस चौके सौ, चार से चार कट गया और पच्चीस चौके सौ अपन काट देते हैं। चलो वरना सौ से ये पच्चीस को नहीं काटते हैं अपन, सौ से ये सौ काट दे, पच्चीस का गुणा कर देंगे, यहाँ हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह एक्स बराबर पच्चीस का गुणा करेंगे अपन छत्तीस सौ में, तो छत्तीस सौ गुणित पच्चीस और यहाँ माइनस पच्चीस एक्स, पच्चीस सौ पंद्रह चालीस, ये माइनस का है इस साइड आएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, तो पच्चीस पंद्रह चालीस एक्स हो गया, ये छत्तीस सौ गुणित पच्चीस, अब चालीस से काटेंगे तो ये नौ बार जाएगा, नब्बे बार जाएगा, नौ चौके छत्तीस गुणित पच्चीस, पच्चीस नम्मा दो सौ पच्चीस, तो x का मान कितना आ जाएगा? X का मान आ जाएगा 2250। तो दूसरी वाले का मान क्या आ जाएगा? छत्तीस सौ माइनस दो हज़ार दो सौ पचास घटा देंगे तो जीरो, ये पाँच, यहाँ हो गया तीन, ये तीन, ये एक, तेरह सौ पचास एक का और एक का बाईस सौ पचास, तेरह सौ पचास और बाईस सौ पचास, मतलब इसका भी ऑप्शन ये आंसर आ जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, जैसे कि दिया है x तथा y दो राशियों को सात दशमलव पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से क्रमशः चार वर्ष तथा पाँच वर्ष के लिए उधार दी जाती हैं, द्वारा इनका अंतर कितना होता है? एक सौ पचास रुपये होता है। तो बताना है कि प्रत्येक दी गई राशि कौन सी है। चलो तो अपन इसको हल करते हैं। तो सबसे पहले x राशि जिसको सात दशमलव पाँच वार्षिक ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए दे दिया, चलो दे दिया, अब बटा सौ माइनस, अब बाई राशि को सात दशमलव पाँच दर से पाँच वर्ष के लिए दे दिया, तो इनका अंतर कितना आ गया? एक सौ पचास अंतर आ रहा है। कितना आ रहा है? एक सौ पचास। तो बस अपन इसको हल करेंगे। चलो इसको हल करते हैं। तो पच्चीस का गुणा करेंगे, सात का गुणा करेंगे तो पचहत्तर चौके कितना होता है? तीन सौ, सात चौके अट्ठाईस तीस, ये तीस दशमलव जीरो मतलब तीस, तीस एक्स, ठीक है, बटे सौ माइनस, ये दूसरी राशि है जो, और दोनों समान राशियां हैं। देखो x और y दोनों क्या है? समान राशि हैं। समान राशि मतलब x जो y है y को x भी लिख सकते हैं और x को y भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर भी x लिख देते हैं, गुणित गुणा करेंगे पचम पच्चीस और पचहत्तर पैंतीस और दो सैंतीस बटा सौ बराबर एक सौ पचास। अब तीस में से घटाएंगे, ये आगे लिखना था, आप आगे लिख सकते हैं, तो ये सात दशमलव पाँच एक्स बटे सौ बराबर डेढ़ सौ। अब पचहत्तर से घटाएंगे, यदि ये जीरो काटेंगे तो यहाँ जीरो लग जाएगा, ठीक है, पचहत्तर एकम पचहत्तर, पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा? ये एक हज़ार का गुणा दो में कर देंगे तो ये हो जाएगा दो हज़ार। क्या हो जाएगा ये? दो हज़ार। मतलब इसमें प्रत्येक राशि या कौन सी होगी? सी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रत्येक राशि कौन सी होगी? एक हजार। अगला वाला सवाल देखते हैं, जैसे कि स्पष्ट लिखा हुआ है कि अरुण ने चार वर्ष के लिए एक साधारण ब्याज की दर पर एक निश्चित राशि निवेश की। यदि उसने इसी राशि को छह वर्ष के निवेश के लिए निवेश किया तो अर्जित ब्याज की राशि पहले अर्जित ब्याज की राशि से पचास प्रतिशत अधिक है। कितने प्रतिशत अधिक है? पचास प्रतिशत अधिक है। तो वार्षिक दर बतानी है कितनी होगी। तो अपन सवाल करते हैं।